हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है polytechnic के इस यूट्यूब चैनल Total Learning पर। तो दोस्तों आज हम लोग bihar polytechnic के एंट्रेंस एग्जाम 2022 के लिए दोस्तों हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखने वाले हैं, ठीक है। यानी कि 2021 से 2010 तक का सीरीज मैं आप सभी के बीच में लेकर के आया हूं। ऐसा क्यों सर? क्योंकि आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर से हूबहू क्वेश्चन उठ जाते हैं। तो सर आज की इस क्लास में हम लोग फिजिक्स का पहला क्लास एकदम स्टार्ट करने वाले हैं, जिसका पीडीएफ अगर पाना चाहते हैं दोस्तों तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका टेलीग्राम का नाम है दोस्तों polytechnic by total learning. Sir polytechnic वाले के लिए मैंने टेलीग्राम ही अलग कर दिया, क्योंकि बहुत सारे मुझे कमेंट कर रहे थे कि सर polytechnic का अलग बना दीजिए, पैरामेडिकल का अलग और आईटीआई का अलग। तो आप लोग जाइए, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा इसका, polytechnic वाले ज्वाइन कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए आज की इस क्लास को शानदार तरीके से स्टार्ट करते हैं। और जो बच्चे हमारे साथ चैनल पे नए हैं, है ना, न्यू है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों और इस वीडियो को लाइक करेंगे। और चलिए आज की इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ चुका है, कहता है एक ओम बराबर है सर। देखिए ये आपके एग्जाम में पूछा गया है, हम लोग टेंथ लेवल के करने वाले हैं सर। टेंथ लेवल में जितने भी क्वेश्चंस किए गए हैं आपको मैं वो दिखाने वाला हूँ। ऑप्शन नंबर है एक एम्पियर पर वोल्ट, ऑप्शन नंबर बी एक एम्पियर गुने एक वोल्ट, ऑप्शन नंबर सी एक वोल्ट पर एम्पियर, ऑप्शन नंबर डी है एक वोल्ट इंटू एम्पियर स्क्वायर। देखिए ये आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं दोस्तों। तो चलिए इसका आंसर मैं बताता हूँ, अगर आपको आंसर पता रहे तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो इसका आंसर दोस्तों याद रखिएगा, हमसे क्या पूछा, एक ओम बराबर, ओम किसका मात्रक है दोस्तों? सबसे पहले आप लोग ये पता करिए कि ये जो ओम है ना दोस्तों, है ना, ये जो ओम है ये किसका यूनिट है सर? ये भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछता है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यह प्रतिरोध का यूनिट है। किसका यूनिट है? प्रतिरोध का, यानी कि रेसिस्टेंस का सर। अब आप लोगों ने ओम का नियम पढ़ा होगा सर, आप लोगों ने ओम्स लॉ पढ़ा होगा। ओम का नियम में क्या कहता है, V बराबर I into are sir, है ना, कहता है ना। तो देन आर बराबर हम लोग क्या कर सकते हैं, V बाई आई, है ना, V by I. V किसका यूनिट होता है सर? वोल्ट का। तो वोल्ट देख लीजिए ऊपर में और धारा नीचे, एम्पियर नीचे में। तो हमारा कौन सा राइट हो गया sir? Option number C correct हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? ठीक है, तो इस तरीके से आपको करना पड़ेगा। और वोल्ट किसका यूनिट है? तो विद्युत विभव का। आई एम्पियर किसका यूनिट है? तो विद्युत धारा का। ध्यान रखना है सब चीजें। चलिए ये देखिए दोस्तों, एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो कहता है एक एम्पियर विद्युत धारा का है, यानी कि दोस्तों अब हमसे पूछा जाता है कि एक एम्पियर बराबर कितना होता है। ऑप्शन आप सभी के बीच में है। ऑप्शन नंबर एक कहता है एक कूलाम पर सेकेंड, ऑप्शन नंबर बी कहता है एक कूलाम इंटू एक सेकेंड, ऑप्शन नंबर सी कहता है दोस्तों दो कूलाम और पर सेकेंड स्क्वायर, ऑप्शन नंबर डी कहता है दो कूलाम पर सेक, दो कूलाम इंटू सेकेंड स्क्वायर। तो इसका आंसर जो होगा ना दोस्तों वो क्या होगा, एक एम्पियर बराबर क्या होगा दोस्तों, क्या होगा, कूलाम, यानी कि कूलाम पर सेकेंड होगा, यानी कहने का मतलब क्यू बाई टी कह सकते हैं। और क्यू किसका होता है, सी बाई सी बाई एस, है ना, है ना, ये हो जाएगा ना। तो कुलाम होगा करना ना, कुलाम अब पर सेकंड, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हम सबका करेक्ट होगा। अब सर ये कहाँ से आया, तो आपने दोस्तों आवेश पढ़ा होगा, ये ट्वेल्थ लेवल का चैप्टर का है, ये आप लोगों ने करंट भी पढ़ा होगा। तो आई बराबर आप लोगों को फॉर्मूला बताया गया होगा सर। तो हम पहले क्यू बराबर फार्मूला मैं आपको बता दूँ, क्यू बराबर फार्मूला होता है I into I into T होता है सर, आई इंटू टी होता है। तो आई बराबर क्या हो जाएगा, क्यू बाई टी हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा सर, आई बराबर, आई बराबर फार्मूला होगा। तो यहाँ पर से आप आसानी से आवेश का यूनिट लिख दीजिए, समय का यूनिट लिख दीजिए, हो गया सर, है ना। तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री आपके एग्जाम में पूछा गया, कहता है कोलाइड कणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन क्या कहलाता है सर। कोलाइड कणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन क्या कहलाता है। ऑप्शन नंबर है तापीय प्रभाव और बलवीन प्रभाव, रमन प्रभाव या टिंडल प्रभाव, है ना। तो ये आप सभी लोग ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है सर। इसका answer option number D correct हो जाएगा, टिंडल प्रभाव। क्या होगा सर, टिंडल प्रभाव, है ना। इसमें क्या होता है, जब भी कोलाइड कण है ना, कोलाइड विलयन में अगर किसी प्रकाश की किरण को गुजारा जाता है, गुजारा जाता है तो उसकी जो घटनाएं होती है ना, वो हमारा क्या कहलाता है, टिंडल प्रभाव कहलाता है, ठीक है। और वह अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि कोलाइड कणों का आकार कितना होता है, तो कोलाइड कणों का आकार कितना होता है सर, एक हज़ार एन एम होता है। कितना होता है, एक हज़ार एन एम होता है। ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछे तो मार दीजिएगा, ठीक है। चलिए क्या होता है ना कि जब प्रकाश की किरण जब होती है तो ये कोलाइड कण को क्या करता है, फैला देता है, ठीक है। ये ना सीखे हम लोग, प्रकाश का प्रकीर्णन क्या कहता है, प्रकाश का प्रकीर्णन कहता है कि अब कुछ प्रकाश को अवशोषित करके उसको क्या कहता है, फैलाने का काम करता है। तो टिंडल प्रभाव भी यही कहलाता है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फोर आप सभी लोग देख सकते हैं, कहता है तारों की टिमटिमाहट का क्या कारण है सर। तारों की टिमटिमाहट का क्या कारण है। ऑप्शन नंबर है वायुमंडलीय अपवर्तन, ऑप्शन नंबर बी वायुमंडलीय विवर्तन, ऑप्शन नंबर सी वायुमंडलीय विक्षेपण और ऑप्शन नंबर डी वायुमंडलीय वायुमंडलीय कानों के द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना सर, वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि दोस्तों प्रकाश का अपवर्तन के कारण ही जो तारा है ना वह टिमटिमाता है, अचानक से लगता है कि उसकी प्रकाश चली गई है। क्या होता है यहाँ पे जो रियल बातें मैं बताता हूँ, जैसे कि ये सितारा है, ठीक है, है ना, तारा है, तारा कहाँ है दोस्तों, अंतरिक्ष में है। अंतरिक्ष में बहुत सारे धूल कण बहुत तरह तरह की मौजूद हैं, है ना। तो अब क्या होता है, प्रकाश से जो निकला तो यहाँ पे धूल कण से टकराएगा, है ना, हर एक वस्तु से टकराते हुए हमारी आंखों तक आएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, वह धूल कण से टकराता है या किसी भी वस्तु से वहाँ पे टकराता है, तो क्या होता है, इसकी जो किरणें होती है वो अवशोषित कर ली जाती है, यानी कि सोख ली जाती है। तो कुछ सेकंड के लिए सोख ली जाती है, तो तब तक तो भाई साहब आँख से ओझल होगा ही होगा, तो वही कहलाता है टिमटिमाना। ओके, चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे फाइव आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है उम्र बढ़ने के साथ आंख की सुविधा की शक्ति कम हो जाती है, इस स्थिति को कहा जाता है। तो सर देखिए, आप लोगों को जब मानव नेत्र वाला पढ़िएगा ये चीज़, तो आप लोगों को दोस्तों इसमें पढ़ाया गया होगा कि बुढ़ापा में कौन सा रोग होता है, जरा दृष्टि दोष। सिंपल सा आप लोग इस तरीके से ठीक कर सकते हैं सर, जरा दृष्टि दोष। अगर मैं पूछूं कि इस दोष को ठीक करने के लिए कौन सा लेंस का यूज करते हैं, तो चलिए आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों। चलिए याद करिए, याद करिए क्या होता है दोस्तों, द्विफोक्सी लेंस। क्या होता है? द्विफोक्सी लेंस का ये, चाहे बाईफोकल लेंस का ये, इनका दो गो यूज होता है, बाईफोकल चाहे द्विफोक्सी। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों निकट दृष्टि दोष, है ना, निकट दृष्टि दोष जिसमें निकट की वस्तु दिखाई देती है परंतु दूर की वस्तु नहीं दिखाई देती है, और इसको दूर करने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, अवतल का। किसका यूज करते हैं? अवतल लेंस से बने चश्मे का। दीर्घ दृष्टि दोष में क्या होता है दोस्तों, नाम से पता लगता है कि दीर्घ दृष्टि दोष यानी कि दीर्घ में दिक्कत हुआ, लेकिन नहीं, दीर्घ वाला साफ साफ दिखाई देगा लेकिन आपको निकट का नहीं दिखाई देगा। तो दीर्घ दृष्टि दोष के दूर करने के लिए हम लोग उत्तल लेंस से बने चश्मे का प्रयोग करते हैं, ठीक है। चलिए इसी के साथ अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे दे देता हूँ। यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सिक्स कहता है दोस्तों, पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। आंख के लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरी की वस्तुओं पर मानव आंख केंद्रित कर सकती है, इसे कहते हैं। इसे क्या कहते हैं सर? ऑप्शन नंबर ए है जरा दूर, जरा दूर दृष्टि दोष, ऑप्शन नंबर बी है सुविधा, ऑप्शन नंबर सी है निकट दृष्टि दोष और ऑप्शन नंबर डी है दूर दृष्टि दोष, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, तो याद रखिएगा इसको हम लोग क्या कहते हैं, सुविधा कहते हैं, और इसका दूसरा नाम हम लोग रेटिना भी कहते हैं, रेटिना भी कहते हैं या दृष्टि पटल भी कह सकते हैं इसको। यहाँ क्वेश्चन क्या कर रहा है, आप पहले फील करिए। आंख की लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करता है और विभिन्न दूरियों की वस्तु पर मा, मानव आंख केंद्रित कर सकता है। तो मानव आंख केंद्रित कहाँ करेगा भाई, दृष्टि पटल पे। जब तक प्रतिबिंब नहीं बनेगा, इमेज नहीं बनेगा, तब तक तो कोई काम नहीं होगा। तो ध्यान रखना यही चीज़ है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे दे रहा हूँ, तैयार हो जाइए। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है दोस्तों कि आंख का है ना अच्छी पट यानी कि नेत्र पटल है, अच्छी पट, अच्छी पट यानी कि नेत्र पटल कौन सा ऑप्शन नंबर है, प्रकाश का संवेदन पटल, ऑप्शन नंबर बी है लेंस, वस्तु और छिद्र। तो इसका करेक्ट आंसर सभी बच्चों को पता होगा, है ना। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों, ए हो जाएगा, संवेदन पटल, ठीक है, संवेदन पटल, है ना। यह क्या होता है दोस्तों, एक गोलाकार होता है। यह क्या होता है, गोलाकार होता है। आपसे एग्जाम में यह भी पूछा जाता है दोस्तों कि मानव का जो आंख होता है उसमें कौन सा लेंस होता है, उसमें कौन सा लेंस होता है। अगर ये प्रश्न पूछे तब क्या करिएगा सर, है ना। तो इसका ध्यान रखिएगा कौन सा लेंस होता है, तो उत्तल लेंस होता है, उत्तल लेंस होता है। और भी बता दूं दोस्तों, ये जो उत्तल लेंस होता है यह किस चीज़ का बना होता है हमारे आंखों में, तो वो होता है प्रोटीन का बना होता है। किस चीज़ का बना होता है सर, प्रोटीन का बना होता है। अच्छे से नॉलेज देखिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे एट कहता है दोस्तों, कि एक गोलाकार लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा के प्रभावी व्यास को कहा जाता है। एक गोलाकार लेंस की वृत्ताकार रूपरेखा के प्रभावी व्यास को कहा जाता है, है ना। तो इसका आंसर क्या होता है दोस्तों, जितने भी क्वेश्चंस मैं करा रहा हूं दोस्तों आपके एग्जाम में पूछे गए हैं और आने के चांसेस बनते हैं, उस तरह के प्रश्न को मैं करा रहा हूं। तो इसका आंसर आप लोग याद रखिएगा, छिद्र कहते हैं, छिद्र कहते हैं। अगर आंख में छिद्र न रहे दोस्तों तो प्रकाश आएगा कैसे और हमारे आंख में प्रतिबिंब बनेगा कैसे, है ना। बिना प्रकाश के तो कोई वस्तु को ही नहीं देख सकते, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। छिद्र हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे दे रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? निम्नलिखित में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है सर? ऑप्शन नंबर ए बर्फ यानी कि हिम, ऑप्शन नंबर बी है कार्बन, ऑप्शन नंबर सी हीरा, ऑप्शन नंबर डी है मानिक। तो इसका करेक्ट आंसर सही बच्चों को पता है ना, इसका अपवर्तनांक कह रहा है ना सर, अपवर्तनांक देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, है ना। तो जो बच्चे ऑप्शन नंबर सी बताएंगे उन सभी का स्टूडेंट का सही। अब कितना कितना होता है सबका जान लेते हैं। चलिए बर्फ का याद रखिएगा दोस्तों 1.309 होता है अपवर्तनांक। कार्बन का जरा याद करिएगा 1.95 होता है। अगर हीरा की बात करें 2.42 होता है। अगर मानिक की बात करें तो 1.71 होता है। देख सकते हैं तो सबसे ज़्यादा तो भाई हीरा में ही है और होता भी हीरा में ही, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 10 कहता है, चलिए क्वेश्चंस पढ़िए पहले। कहता है दोस्तों दिए गए माध्यम युग के लिए आपतन कोण की जया से अपवर्तन कोण की जया का अनुपात स्थिर रहता है, तो इस सिद्धांत को क्या कहते हैं? यानी सर ये प्रश्न आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आप लोगों ने पढ़ा होगा आपतन कोण, ये जब आप लोगों ने अपवर्तन पढ़ा होगा ना, अपवर्तन है ना, अपवर्तन पढ़ा होगा तो वहाँ पे दोस्तों आपको बताया होगा दूसरा नियम क्या था, साइन आई बटा में sine are is equal to क्या होता था, म्यू होता था। होता कि नहीं था? होता था ना, हाँ जी होता था सर। अब ये जो होता था म्यू, तो इसको दूसरा नाम क्या था सर, इसका दूसरा नाम क्या था, है ना, इस सिद्धांत को क्या कहा जाता था, है ना। जया मतलब होता है साइन, सर जया का मतलब होता है साइन, हिंदी नाम है। ऑप्शन नंबर ए है मे, मेलस का नियम यानी सिद्धांत, स्नेल का सिद्धांत, स्टीफन का नियम और ऑप्शन नंबर डी पास्कल का। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग याद रखिएगा, स्नेल का नियम कहा जाता है सर। उसको क्या कहा जाता है, स्नेल का नियम, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा उसको, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों, कहता है कि एक वस्तु को अनंत से अनंत में रखा जाता है, किसी एक वस्तु को कहाँ है, अनंत पे है, उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आकार क्या होगा। देखिए किसी वस्तु को कहाँ पे रखा जा रहा है सर, अनंत पे, तो उत्तल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, बिंदु का आकार का या बढ़ा हुआ या विशाल या समान माप का, वस्तु के आकार का। देखिए यही सब प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं सर। तो इसका आंसर क्या होता है, बिंदु के आकार का होता है। कितने का आकार का होता है सर, बिंदु के आकार का होता है, ठीक है।
ये सब चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा। हाँ जी, option number A is the correct answer हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे देता हूँ, है ना। ज़्यादातर देख सकते हैं दर्पण वाले से ज़्यादा प्रश्न आता है आपके एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर बारह कहता है अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष होना चाहिए दोस्तों, मुख्य अक्ष के समानांतर एक किरण से होकर गुजर गुजरती है, है ना। अवतल दर्पण दोस्तों, अवतल दर्पण से परावर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समानांतर एक किरण गुजरती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको क्या कहते हैं, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, है ना, भूलिएगा नहीं ये सब चीज़ें। ऑप्शन नंबर ए मुख्य फोकस कहते हैं, मुख्य फोकस कहते हैं। जैसे मान लिया जाए ये हमारा दर्पण है, ये हमारा क्या अवतल दर्पण है, ये हमारा एक्सिस है, है ना, मुख्य अक्ष है। अब यहाँ के आया टकराया तो ये काट करके जाएगा, तो ये जो काटता है ना सर, इसी को कैपिटल एफ यानी कि मुख्य फोकस कहते हैं। और ये कैपिटल एफ से पोल के बीच की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, ये जो पोल है इसके बीच की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं, इतना से इतना तक को हम लोग कहते हैं फोकस दूरी, ठीक है। और यहाँ पे जो सेंटर रहता है, सेंटर से पोल की दूरी को हम लोग क्या कहते हैं सर, वक्रता त्रिज्या कहते हैं, ठीक है, वक्रता त्रिज्या। और ये जो सी एन है इसको हम लोग वक्रता केंद्र कहते हैं, ठीक है। ये सब चीज़ें तो आप लोग पढ़ेंगे। रिलेशन भी होता है दोस्तों, एफ यानी फोकस दूरी और त्रिज्या में एक रिलेशन होता है, एफ बराबर क्या होता है, एफ बराबर क्या होता है, टू आर होता है। आर बराबर क्या होता है, देखिए आर बराबर जो फॉर्म होता है, रेडियस बराबर क्या होता है, एफ बाई टू, और एक और रिलेशन हो जाएगा यहाँ पर से एफ बराबर क्या हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। उल्टा लिख दिया मैंने, यहाँ पे हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एफ और यहाँ पे एफ बराबर क्या हो जाएगा, आर बाई टू हो जाएगा। ये रिलेशन होता है सर, सटीक रिलेशन ये होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्योंकि त्रिज्या बड़ी होती है जी फोकस से, आप लोग ध्यान रखिए। अगर इस तरह के प्रॉब्लम हो जाए, अगर सिचुएशन क्रिएट हो जाए तो आप स्ट्रक्चर बनाइएगा। देखिए मैं बताता हूँ, स्ट्रक्चर बनाइएगा। ये हमने एक्सिस को खींचा, अब देखिए सर मान लिया जाए ये हमारा सेंटर है, कोई गोली होगा तो इसके अक्ष पे आया, ये टकराया, ये काटा, ये हमारा एफ हो गया, हो गया ना। अब देखिए ये इस इतना इतना लाइन को ही तो हम लोग फोकस करते हैं। अब बताइएगा, और ये जो सेंटर से इतना दूर हुआ इसको आर कहते हैं, तो बताइए दो गो फोकस मिलेगा तब ना आर बनेगा। आप ही लोग देखिए स्ट्रक्चर बनाइएगा तो क्लियर हो जाएगा सर। दो गो फोकस मिलेगा तब जा कर के एक गो आर होगा, क्योंकि इसका यहाँ से स्टार्टिंग होता है और पोल पर ख़त्म होता है सर। तो ध्यान रखिएगा क्या हो जाएगा, आर बराबर टू एफ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे देते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह कहता है एक गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर गुजरने वाली काल्पनिक रेखा है। एक गोलाकार दर्पण की वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर जाने वाली काल्पनिक रेखा क्या कहलाती है? वक्रता केंद्र और ध्रुव से होकर जाने वाली ना।
तो इसका आंसर याद रखना है दोस्तों, क्या हो जाएगा, मुख्य अक्ष कहलाती है ना, मुख्य अक्ष कहलाती है ना, यही ना है जो ये वक्रता केंद्र यहीं पे ना है, और यहीं पे तो ध्रुव होता है सर, इसी इसी पॉइंट को तो ध्रुव कहते हैं, ये वाला ये वाला जो पॉइंट होता है पी कहते हैं, तो ये तो मुख्य अक्ष हो गया, ध्यान रखना है। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन नंबर यहाँ पे 14 कहता है यदि धातु के तार की लंबाई को दुगनी कर दी जाए तो तार का प्रतिरोध क्या होगा। सर लंबाई को दुगना कर रहे हैं तो एरिया ऑटोमेटिक है कि घट जाएगा, तो इसका डायरेक्ट याद रखिए, अगर किसी भी कहे कि धातु के तार को दुगना किया जाए तो उसका प्रतिरोध क्या होगा, तो इसका डायरेक्ट आप लोग याद रखिएगा दुगना होता है ना, दुगना होता है, ठीक है, दुगना हो जाएगा। प्रतिरोध कितना हो जाएगा, क्योंकि आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एल बाई ए के, एल को जितना बढ़ाइएगा उतना ही आर बढ़ेगा और जितना ए को घटाइएगा उतना ही आर बढ़ेगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सर, प्रतिरोध दोगुना हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 15 कहता है जब प्रतिरोध को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, देखिए जब प्रतिरोध को हम क्या कर रहे हैं, श्रेणी क्रम में सीरीज में जोड़ रहे हैं सर, तो ऑप्शन नंबर ए कहता है प्रत्येक प्रतिरोध की विद्युत धारा परिपथ में कुल विद्युत धारा के समान होती है, प्रत्येक परिपथ की विद्युत धारा कुल विद्युत धारा के समान होती है, या फिर ऑप्शन नंबर बी कहता है प्रत्येक प्रतिरोध से गुजरने वाली वोल्टेज प्रतिरोध के कुल वोल्टेज के समान अनुपाती। देखिए प्रतिरोध निकालना है ना, यहाँ तो हम लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, प्रतिरोध को निकाल रहे हैं तो वोल्टेज को तो हटा ही दो, वोल्टेज को तो यहाँ पे नहीं। क्वेश्चन नंबर बी कहता है प्रत्येक प्रतिरोध से गुजरने वाली वोल्टेज परिपथ में कुल वोल्टेज के समान होती है। आगे बढ़ते हैं, अगला कहता है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी कहता है प्रत्येक प्रतिरोध से गुजरने वाली विद्युत धारा का योग परिपथ के कुल विद्युत धारा के समान होता है। और ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे दोस्तों प्रतिरोध के सबसे छोटे प्रतिरोध के प्रभावी कम कर देता है। तो यहाँ पे इसका करेक्ट जो आंसर होगा ना सर, जब श्रेणी क्रम में जोड़िएगा ना तब क्या होगा मालूम है, प्रत्येक प्रतिरोध की जो विद्युत धारा होगी ना वह उसका विद्युत धारा समान होगा प्रत्येक परिपथ का, ठीक है, प्रत्येक परिपथ का क्या होगा, विद्युत धारा समान होगा, क्योंकि आर बराबर क्या होता है, we by आई होता है। तो यहाँ पे अगर धारा कांस्टेंट करते हैं तो वोल्टेज यहाँ पे अलग अलग होता है। देखिए सीरीज में क्या होगा, वोल्टेज अलग अलग होगा, और लेकिन अगर वही हम लोग समांतर क्रम में बात करेंगे, ठीक है, समांतर क्रम में बात करिएगा तो यहाँ पे धारा कांस्टेंट हो जाएगी, सॉरी यहाँ पे वोल्टेज कांस्टेंट हो जाएगी और धारा आपकी बदलेगी, ठीक है। तो ध्यान रखना है दोस्तों, अगर समानांतर में कौन समान रहेगा, समानांतर में हमारा धारा समान रहे, ये विभव समान रहेगा और श्रेणी में हमारा धारा समान रहेगा, ठीक है। उम्मीद है समझ में आया होगा। तो आज की इस क्लास को यहीं पे रखते हैं दोस्तों, मिलते हैं फिर से आपके साथ डेली आठ बजे। अब मैं जुड़ूंगा दोस्तों आपके बीच और आप सभी को भी जुड़ना इसी तरीके से हर एक चीज़ का क्लास मैं करवाऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।